नमस्कार दोस्तों, आज से हम प्रिवियस यर कोश्चन्स पे अपनी सिरीज सुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम प्रती दिन 10 कोश्चन्स पे चर्चा करेंगे, यह जो आपके सामने हैं, यह असिस्टेंट ट्रोफेसर का कोश्चन पेपर है, इसके साथ साथ मैं UGC.net का भी 10 कोश्चन रोज अप्लोड करूँगा, उस पे चर्चा करूँगा, जिससे दिसमबर के एक्जाम आते आते, आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी, और कॉलेज लेक्चर के एक्जाम दिसमबर या फरवरी में जब भी होगा, तब तक इसका भी आपका लगभग खता जाएगा पूरा कोश्चन, तो चलिए शुरू करते हैं, पहला कोश्चन है कि किसने कहा था, राजनीती मूल्यों का अधिकारिक आवंटन है, मतलब कि politics जो है, authoritative allocation है, values की, तो यह बहुत famous quote है, जिसको डेविड इश्टन ने कहा था, डेविड इश्टन को हम जानते हैं कि यह system theory से संबन दीत है, और इसने अपनी book लिखी थी, the political system, an inquiry into the state of political science, अब बुक का पूरा नाम भी कई बार पूछता है, तो आप लोग पूरा नाम भी देख लीजिएगा, the political system, an inquiry into the state of political science, 1953 में, और उसमें इसने यह वाली बात की थी, कि मूल्यों का अधिकारी कावंटन ह राजनीती के विवस्ता के बारे में, जो उसने बताया, ठीक है, राजनीती मूल्यों का अधिकारी कावंटन है, इसमें उसने कहा था, अगला question है, कि इसमें match करना है, following pairs in not properly match, यह not को आप लोग अच्छे से देखा करिए, कहीं भी not है, तो उसको पहले ही गोला लगा दी ज मिल्स का है पावर एलिट, यह भी सही है, बोटो मोरे, इसकी बुक है, या फिर इसने कहा था, एलिट एंड सोसाइटी, तो यह बिल्कुल सही है, एलिट एंड सोसाइटी की बात, बोटो मोर करता है, लेकिन जो सुम पिटर में दिया है, इस आएरन लॉफ ऑफ ओलिगार की यह बिल्कुल गलत है, आएरन लॉफ ओलिगार की सुम पिटर की नहीं है, यह रॉबर्ट मिशल की है, तो जो आएरन लॉफ ओलिगार की है, यह रॉबर्ट मिशल की है, सुम पिटर की नहीं है, which of the following is not related to union state relation in India तो इन में से कौन सा है जो भारत में संग राज सम्मंदित से सम्मंदित नहीं है कमेटी भी गई है तो जैसे राजमनार कमेटी है वेश्ट बंगाल गौवर्मेंट मेमरिंडम है पुंची कमीशन है तारकुंडे कमीशन है तो आप लोग समझ लिए जैसे राजमनार कमेटी तो है वेश्ट बंगाल गौवर्मेंट मेमरिंडम भी है पुंची कमीशन भी है तारकुंडे कमीशन इससे सम्मंदित नहीं है अगर आप इसको और अच्छे से सम्मंदेंगे तो मैं बता हूँ जैसे देखो तो राजमनार कमेटी जो है हमारी ये 1969 में आई थी और DMK गौवर्मेंट लेके आई थी इसको टमिल नाडू में है तो ये इस्टेट भी कई बर पूछ लेता है टमिल नाडू में आया था और ये सेंटर इस्टेट रिलेशन से सम्मंदित है वैसे ही पुंची आयोग जो है ये 2007 में आया था और ये सेंटर इस्टेट रिलेशन से सम्मंदित था गौवर्मेंट आफ इंडिया इसको लेके आई थी और जो तारकुंडे सम्मिती है ये 1974-75 में आयी थी और इसको एक स्वतंत्र संस्था थी Citizens of Democracy इसकी और से जय परकाश नारायड लेके आया थे और ये बताया थे कि चुनावी सुधार की बात की गई थी इसमें चुनावी सुधार की बात की गई थी कि क्या-क्या सुधार होने चाहिए इलेक्शन में 74-75 में आय थी इस तरह से यह चुनावी सुधार से सम्मंदित है, केंदर राजे सम्मंद से सम्मंदित नहीं है, तारकुंदे समिधी, अगले question पर आते हैं, भारत के किस राजे में इस्थानी शासन के लिए ombudsman है, मतलब which state has an ombudsman for government of India, किस state में है, इस्थानी शासन के लिए, तो यह केरल है इसका, वाल लाइनर question, who of the following was not a member of cabinet mission in India, तो cabinet mission में वैसे तीन member होते हैं, तीन member आये थे, ठीक है, उसका cabinet mission जो था, तेके तीन member आये थे, और 1946 में ब्रेटेन का प्रधान मंत्री था, एटली, और उसने इसको भेजा था, तीन सदस्ची था, और इसमें था, तीन सदस्ची थे, जैसे पेथिक लॉरेंस, सर स्टेफर्ड क्रिप्स, और एवी एलेक्जेंडर, तीन सदस्ची थे, तो देखिये, स्टेफर्ड क्रिप्स भी थे, पेथिक लॉरेंस भी था, और एवी एलेक्जेंडर, तो जॉन साइमन नहीं था, क्योंकि सा सामन कमिशन में आया था 1927 में आया था सामन कमिशन और इसमें जॉन सामन आया था तो ये और दो नहीं आया था अगली बात अगला पुस्टन देखते हैं कि कौन इन में से नहरु समिती का सद़ से नहीं है मतलब कि not a member of नहिरू कमेटी, not कौन नहीं है ठीक है, not तो इसमें देखोगे, तो मोती लाल नहिरू तो उसके अध्यक्षे थे, सुभास चंद्रबोस भी उसके सदस्य थे, तो अब आप लोग एलिमिनेट कर लोगे, या तो जवार लाल होगा, या अली इमाम होगा तो इस सिंपल जवाते, जवार लाल नहिरूस के सदस्य नहीं थे, ये अपने पिता के खिलाफ ते, इसके सदस्य नहीं बने थे तो बाकी थे, सार अली इमाम भी इसके सदस्य थे खिलाफत आंदोलन, नेम लिखित में से किस मुस्लिम देश से जुड़ा हुआ है, ये बहुत आसान सवाल है, तुरकी से, क्योंकि जब फर्स्ट वर्ड वर चल रहा था, तो तुरकी जो था न, वो हार रहा था, और इसलिए उस मुहाब के खलीफा के पद को खतम कर रहा थ जो ब्रिटेन था, तो उसके खिलाफ खिलाफत आंदोलन शुरू होता है, तो ये आसान सवाल है, हंटर कमीशन रिपोर्ट वाज रिलेटेड टू, हंटर कमीशन किस से सम्मंदित है, तो हंटर कमीशन जब जलिवा वाला बाग होता है, तब बहुत गुस्से में रहते हैं और आंदोलन करते रहते हैं, तो उसकी जाच के लिए हंटर कमीशन बैठाई जाती है, तो ये सी है, जलिवा वाला बाग के लिए हंटर कमीशनses बनी थी, ये है, चौदा, चौदा अक्तूबर उनीस सो उननीस में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है, फिसापना की गई थ अगला है कि इन में से सही तरह से मैच कौन सा नहीं है कौन सा यूग में सही सुख मेरित नहीं है पूछा है जैसे Paul R. Brass का है बुख है Factional Politics in an Indian State तो यह एकदम सही है Brass कीती है बुख है Factional Politics in an Indian State Sailing Harrison की बुख है India the Most Dangerous Decades यह भी सही है यह वाली बुख The Idea of India ना यह अतुल कोहली की नहीं है यह है सुनील खिलवानी की तो ज़़ The Idea of India सुनील खिलवानी की बुख है अतुल कोहली की नहीं है तो यह गलत हो जाता है बकी Ronald Dawkins की तो आपको पता है कि Taking Right Seriously Dawkins की बुख है तो यह जो the idea of India है यह सुनील खिलवानी की है ना कि अतुलकोली की तो यह जो इंडियन थिंकर हैं contemporary इंडियन थिंकर हैं जैसे अतुलकोली हो गया, रजनी कोठारी, खिलवानी हो गया इन से आते रहते हैं प्रश्णी तो इनको आपको अच्छे से करना है भारत के सामान यह निरवाचन है तू एक निरवाचन छेत्र का निधारं किया जाता है कोन करता है, मतलब की area of constituency for the purpose of general election is determined by कोन करता है इसका निधारं तो इसमें आप confused हो सकते हो कि election commission करता है कि dee limitation commission करता है तो इसका answer deal limitation commission करता है, election commission नहीं करता है जो delimitation commission होता है ये र 10 साल में बनेगा और इसमें 3 member होते है और इसका जो अध्यक्छ होता है वो election chief election commission होता है और इसके अन्यदो सदस्यं जो होते हैं वो सरवचनेयल है मतलब Supreme Court या high court के अवकाष प्राक्त ने अधीश होते है तो तीन बार अभी तक बनाया है, 51, 61 और 71 में, 71 के बाद इसको बढ़ा दिया गया था, तो आज के 10 कोश्चन हम देख लिए, ये UP का था, UP PSC के कोश्चन थे और बहुत सरल कोश्चन पूछता है UP, तो UP में ज्यादा कटिन कोश्चन नहीं आते, इसलिए मैं यहीं से शुरू बढ़ेंगे, तो UP का कोश्चन पहले करेंगे, फिर मध्यप्रदेश, 36 गड़ ऐसे होते हुए, फिर हम राजेस्तान में आएंगे, जो थोड़ा टफ होता है, ठीक है, तो धन्यवाद,